हलो स्टूडिंट्स स्वागता आप सभी का आपके अपने चैनल टी एच क्लास उस पर हमारा मोटो है वी टीच एची यानि हम पढ़ा है और आप सभी अपने लाइफ में सेक्सस अचीव करें तो लेकर आ गई हूँ बहुत सारे बच्चों की रिक्वेस्ट आ रही थी कि मैं गनित का यानि की mathematics का TMA आप solve करवा के हमें provide करो तो आज इस वीडियो में हम basically गनित यानि की 211 जिसका code है 10 वाले बच्चों के लिए बिल्कुल fully solve TMA में आज दिखाने वाली हूँ आप सभी बच्चों को तो ये पूरा fully solve TMA है आपको कुछ नहीं करना है basically जो जो इसे marks यहां से मिलेंगे यह मेरी guarantee है चलिए start कर लेते हैं हमारी वीडियो को इससे पहले अगर चैनल पर नए है सब्सक्राइब कर दीजे क्योंकि बहुत benefits आपको मिलते हैं सब्सक्राइब करने के बाद अगर कोई भी हमारी वीडियो upload होगी तो सबसे पहले आपके पास notification आ है वो भी मैं आपको कुछ provide करवा चुकी हैं और बाकि आने वाले टीमेज भी आपको जल्दी से जल्दी मिल जाएंगे और अभी से पहले मैंने जो है 10th के टीमेज भी अभी तक upload करें हैं कुछ और 12 के भी मैं साथ-साथ करती रहूंगी तो बिल्कुल चिंता मत कीजेगा जितने भी आप कॉमेंट्स करते हैं मैं सभी को पढ़ती हूं मुझे बहुत अच्छा लगता है सभी टीमेज आपको मिलेंगे जो जो आप मुझे बता रहे हैं बस थोड़ा सा पेशेंस रखे थोड़ा से सपोर्ट करिए क्योंकि क्या है ना कि मतलब थोड़ा टाइम लग में दिखा रही हूं इंग्लिश मीडियम भी इसका जल्दी ही अपलोड कर दूंगी जिनता मत कीजिए इसी दे कहरे हूं सब्सक्राइब कर लीजेगा पहले ही तो यह जो टीम में होते हैं इसमें चैन क्वेशन होते हैं दोनों में से कोई एक आपको करना होता है ठीक है और यह जो होते हैं यहां लेक्टिकल्फ तो ॉस तरीकिकी शीट्स आप कह सकते हैं वह आपको लेकर आनी है प्राइब कर ब्लू और ब्लक फेन्स का यूज करना है अगर कोई बहुत तरीके से बनेगे ठीक है तो अगर कोई अग्राफ वगेरा या कुछ भी आता है वो सबी चीजे में आपको दिखाऊंगी और हैंड मेड है तो कोई दिक्कत तो आने वाली है नहीं तो आप सबसे पहले अपनी शीट पर क्या लिखेंगे गणिक दोस्तों क्यारा यानि की सब्जेक्ट और सब्जेक्ट का कोड इसके बाद सिक्षक अंकित मुल्यांकन पत्र यानि की इंग्लिश में इसको टीम में कहते हैं वो लिखेंगे अन्रोल में नमबर आप चाहें तो लिख सकते हैं लेकिन ऑनलाइन आपके पोर्टल पर यह अप्लोड होगा तो कोई चिंता की बात नहीं आपको अप्लोड करना है सबसे पहला क्वेशन आपका देख लेते हैं तो यह आपको क्वेशन 40-40 सब्दों में है तो यह मैंनी वर्ड लिमिट का बहुत अच्छा खा का और वह आपको बुक्स में भी नहीं मिलता लेकिन आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब किया है तो आपको तो बिल्कुल मिल जाएगा आराम से तो सबसे पहले मैं दिखा देते हैं इसमें क्या बताना था मैं पुनित आपने BMI को सही करने के लिए प्रातकाल रोज सेर करने जाता है और अपने ओसत कदमों को नोट करने के लिए फिटनेस आप का प्रियोग कर रहा है तो उसकी एक जो यह सार्णी यहां पर बनाई हुए सेम आज इस आपको बनानी है ठीक है बिल्कुल सेम बनानी है यह सार्णी फिर उसके बात फॉस्ट क्वेशन है इसी में से कि पुनिक की द्वारा सब्तहां में चले कुल कदमों की गन्ना कीजिए आंसर आप यहां से लिखेंगे तो ब्लू पैन से आप आंसर करेंगे और ब्लैक पैन से आपको क्वेशन लिखने है तो पुनिक की द्वारा चले गए कुल कदम है 21,500 इन सभी को उन्हें प्लस कर दिया जो यह सारे थे ना उनको प्लस कर दिया ठीक है लिख लीजे आप चाहें तो आप पॉस करके वीडियो को लिख सकते हैं या फिर स्कीन शॉट भी ले सकते हैं सभी क्वेशन और आंसर का उसके बाद सब्तहां में किस दिन वह सबसे जादा घूमा तो आंसर हो जाएगा रव 07 1.4 ठीक है अब यहां पर मैं एक बात और जानकारी देदू जिस पर अच्छे को पीडियेफ चाहिए इसका ठीक है वो हमें टेलिग्राम पे जो है हमारा ग्रूप है ठीच क्लास के नाम से वहां पर आप हमें पोलो कर सकते हैं लिंक आपको डिस्रुप्शन में मिल जाए पर यहां पर आपको पर्सनली यानि कि टेलिग्राम पर पर्सनली ठीच क्लास के नाम से हमें मैसेज करना पड़ेगा तब आपको यह पीडियेफ हम प्रोवाइड करवा देंगे और एनिवेस यूट्यूप पर तो फ्ली ओफोस चली रहा है हमारा टीमेस का सीरीज तो यहा इस सेम बनानी है पैंसिल से चिप उसके बाद आंसर आप देख लीजे यह आंसर हो जाएगा मैंने जो आंसर हैं उनके साथ चा जो भी चीज़े लिख्यों है जैसे यह गिवन में क्या था ठीक है यह सारी चीज आपको सेम लिखनी है सेम तरीके से पहले हमने B कमान निकाल लिया उसके पाद C का, D का तो अभी सारा आपको सेम लिखना है दीरे-दीरे मैं वीडियो को चलाती जाऊंगी ताकि आप सभी question and answers अराम से कर लिजेगा तो आपको फिर ये लिखना है फिर हमने E कमान निकाला और A कमान निकाला English Medium भी जल्दी ही upload हो जाएगा और बाकी सारे TMAs भी आपके जल्दी ही upload हो जाएगे चानल पर इसलिए चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले और लास्ट में आपको लिख देना है कि सभी कोनों का मान क्या है A, B, C, D, E तक ठीक है इसके बाद third question स्टार्ट हो जाता आपका यह भी आपका दो marks में होता है इसमें मैंने A part चूज किया है पहले तो आप question लिख लीजे इस question और इसकी figure ठीक है फिर उसका answer मैं दिखा देती हूँ आपको गीरा इसका answer यहाँ से आपका answer स्टार्ट है सब कुछ आपको as it is लिखना है same चलिए उसके बाद नीचे भी यह answer continue हो रहा है और third का answer यहाँ आपर end हो जाएगा चलिए उसके बाद आपका fourth question जो आपका चार नंबर में होता है सो से डेट शो शब्दों में यानि इसमें मैंने B part चूज किया है चीक है B part इसमें मैंने चूज किया है और नीचे इसकी figure बनानी है आपको बिल्कुल same लिखेगा बिल्कुल भी आपको गड़बड नहीं करनी है और अच्छे चे end writing में लिखना है क्योंकि अगर आप अच्छी end writing में लिखेगे तो आपका फायदा है आपको अच्छे से अच्छे number मिलेंगे उसके बाद उत्तर यहां से start होगा कोई भी जल्दबाजी मत करिएगा सबसे पहले आप लिखेंगे दिया गया है यानि कि क्या क्या हमें पहले से given था उसके बाद हमें क्या निकालना है इसमें मान निकालना है एक सुर्वाई का उसके बाद हल लिखना है ठीक है चलिए पूरा हल आप लिखेंगे पहले वैंने एकस का मान निकाल लिया बीस डिगरी सेम लिखेगा उसके बाद एकस का मान हमने लिख दिया बीस डिगरी ये भी आपका चाल नंबर का है, इसमें मैंने बी पार्ट चूस किया हुआ है, ठीक है, बी पार्ट यहां तक हो जाएगा, इसका पहले तो question, उसके बाद आंसर ये है, और figure आपको ये वाली बनानी है, same, बहुत अच्छे से ध्यान से आप figure बनाईएगा, उसके बाद आंसर आपका लिखेगा, ठीक है, same लिखेगा आप, नीचे भी आपका जो है, आंसर सिर्फ तो continue हो रहा है, चलिए, I hope इतनी बात आपको clear है, इतनी questions, ये आपका 5th question का आंसर ये आपे खतम हो जाएगा, उसके बाद आपका 6 question है, ये आपको बहुत important होता है, परियोजना, यानि कि project work वाला question, जो कि आपका 6 number का होता है, बहुत important question है, बहुत ध्यान से करींगे आप, ए पार्ट, चूज किया है मैंने इसमें, कि जंचन्ख्या और परिवारतियाय के संबन में, हमने अपने महले के 50 घरों का सर्वेक्शन करना है, तो तालिका आपको same बनानी है, पहले तालिका आप बनाएंगे, देख लीजिए तालिका इस तरी से बनेगी आपकी, फिर चलिए, उसके बाद आपका, नीचे भी ये, 41 के बाद 42, ये continue हो रही है, ठीक है, तालिका के, एंड में आपको 245 कुल करके लिखना है, उसके बाद इसका first question लिखेंगे, ये देखीजिए, ऐसे ठीक है, इसका first part का answer, पहले तो हमें लिखना है, कि हमें इसका क्या करना है, सार्णीवर्द तरीके से प्रस्तुत करना है, इस पूरी तालिका को जो हमने उपर देखी, answer आपको यहां से हो जाएगा, सार्णीवर्द तरीके से, टैली मार्क में, ठीक है, तो कुल परिवार 50 यहां पर आपका answer once खतम हो रहा है, next आपका second part है, यहां तक आपका second part का answer है, यहां से start होके, यहां तक खतम है, उसके पाद third, जो कि आपको क्या करना है, graph बनाना है, bar graph, तो पहले तो आप यहां तक इसका question लिखेंगे, फिर answer लिखेंगे, तो यह पूरा आपको bar graph as it is बना जाना है, दिखा देती हूं मैं आपको clear आपका bar graph, ठीक है, इसलिए मैं आपको कह रही हूं, अगर आपको इसका PDF चाहिए, तो contact जरूर करिएगा, टेलिग्राम पर, ठीक है, जैसे कि आपको PDF में जाएगा, और आसानी हो जाएगा आपके लिखेंगे, तो यहां पर आपका क्योंकि सबकी मदद होनी चाहिए भई, इसको TM में इसके fully sold answer मिलने चाहिए, और और जो आपको क्या करना है, सब्सक्राइब कर देना है हमारे चैनल को, ताकि आपके आगे आने वाली जितनी भी वीडियोस helpful होती है, वो आपको जल्दी से जल्दी मिल जाए, आपको पिल्क सब्सक्राइब जरूर करेगा, वीडियो को लाइक जरूर करतेजेगा, थैंस फूर वाचिंग,